नमस्कार दोस्तों, आपने रिसेंटली सुना होगा कि Xiaomi को यूएसए गवर्नमेंट ने ब्लैकलिस्ट कर दिया है। अब ये जो ब्लैकलिस्ट कर दिया है इसका मतलब क्या है? क्या इसका मतलब ऐसा ही हो सकता है कि इंडिया में Xiaomi ban हो जाएगा? हम इस वीडियो में टोटल यही सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो टोटल अंत तक देखना। मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा कि यूएसए में Xiaomi ब्लैकलिस्ट हुआ है तो उससे इंडियन कंज्यूमर को क्या खतरा है, मैं यही चीज़ें आपको समझा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त के बाद। आज के वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो पहला ये जो आप न्यूज़ देख रहे हैं कि यूएसए गवर्नमेंट ने Xiaomi को ब्लैकलिस्ट कर दिया है, अब इसका मतलब क्या है? देखिए इसका सिंपल मतलब यही है, यूएसए में जो जो भी इंसान बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, यूएसए का कोई भी सिटीजन या फिर कोई भी कंपनी Xiaomi कॉर्पोरेशन पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएगा। तो मतलब कह सकते हैं कि यूएसए गवर्नमेंट चाहता है कि Xiaomi को ज्यादा से ज्यादा नुकसान हो। इसका क्या रीजन है? क्योंकि Xiaomi दरअसल एक चाइनीज कंपनी है और आपको तो पता ही है यूएसए वर्सेस चाइना का एक प्रॉब्लम चल रहा है और पिछले मेरे ख्याल से दो या फिर तीन साल से यूएसए और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है। ट्रेड वॉर मतलब ये जो दो देश दूसरे देश से जब भी कोई प्रोडक्ट अपने देश में आता है तो ज्यादा टैक्स लगा देता है, जिससे कि जो फाइनल प्रोडक्ट उसका प्राइस बहुत ही ज्यादा इंक्रीज होता है। इसे हम कहते हैं ट्रेड वॉर। ये बहुत सारी चीजों में हो रहा है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक, जैसे चाइना से एल्यूमिनियम, स्टील, ये सब जब यूएसए मार्केट में आता है तो उसका प्राइस बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि स्पेशली यूएसए गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा टैक्स लगा दिया है इंपोर्ट के ऊपर और बिल्कुल सेम चीज किया है चाइनीज गवर्नमेंट। तो ये तो होगा Xiaomi के बाद कि यूएसए का कोई भी इंसान Xiaomi पर कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। लेकिन दरअसल यही रीजन है कि हो सकता है अगले एक या डेढ़ साल के अंदर इंडिया में Xiaomi ban हो सकता है, वो भी डायरेक्ट बैन नहीं, इनडायरेक्ट बैन हो सकता है। यही चीज मैं आपको कहने जा रहा हूँ। देखिए आज से एग्जैक्टली तीन साल पहले का एक कहानी है, कहानी मतलब सच्ची कहानी है, जो कि Huawei। आपने देखा था कि Huawei पहले बहुत ही अच्छा बिजनेस करता था यूएसए में। Huawei का बहुत सारे स्मार्टफोन, मतलब अगर यूएसए में एप्पल और Huawei के बाद अगर तीसरा कोई कंपनी था जिसका फोन सबसे ज्यादा बिकता था उसका नाम था Huawei। और आपने देखा था कि Huawei दरअसल दुनिया का टॉप थ्री स्मार्टफोन वेंडर में से आ गया था। पहला था एप्पल, दूसरा था सैमसंग और तीसरा था Huawei। और पिछले साल तो मेरे ख्याल से वो जो रैंकिंग वो सेकंड नंबर पे आ चुका था। और आज से एग्जैक्टली तीन साल पहले शुरू हुआ था चाइना वर्सेस यूएसए का प्रॉब्लम, मतलब ये जो ट्रेड वॉर। तो इसके कारण क्या हुआ था, चाइना से जो भी प्रोडक्ट यूएसए में आएगा उसका प्राइस ज्यादा होगा, यूएसए से जो प्रोडक्ट चाइना पे जाएगा उसका प्राइस ज्यादा होगा। तो यूएसए गवर्नमेंट ने इसका बदला लेने के लिए क्या किया, चाइना का जो सबसे बड़ा स्मार्टफोन कंपनी जो कि Huawei, उसके ऊपर बैन लगाना शुरू किया। पहले जो काम किया था वो है Huawei को पहले ब्लैकलिस्ट कर दिया था, एग्जैक्टली Xiaomi की तरह। ब्लैकलिस्ट मतलब यूएसए का कोई भी इंसान Huawei में कोई भी इन्वेस्ट नहीं कर पाएगा। तो Huawei को ब्लैकलिस्ट करने के बाद यूएसए गवर्नमेंट ने जो दूसरा चीज किया था वो था यूएसए में जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या फिर जो भी आर्मी ऐसा कोई भी इंसान हुआवे का कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी गैजेट इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। उसके नेक्स्ट यूएसए गवर्नमेंट ने एक और चीज किया था, हुआवे जनरली यूएस में अपना स्मार्टफोन और अपना टेली कम्युनिकेशन इक्विपमेंट बेचता था। तो यूएसए गवर्नमेंट ने क्या किया, हुआवे यूएसए में अपना जो टेली कम्युनिकेशन डिवाइस ये ना बेच सके, इसलिए हुआवे के ऊपर एक परमानेंट बैन लगा दिया कि कोई भी नेटवर्क इक्विपमेंट नहीं बेच पाएगा। और दुनिया पे ऐसा अफवाह फैला दिया कि हुआवे दरअसल बैकडोर एक्सेस की मदद से दूसरे देश का सारा डेटा ले लेता है। और बिल्कुल सेम रीजन की वजह से जो जो भी यूएसए का फ्रेंडली देश है, जैसे कि यूरोप या फिर दूसरे जो भी कंट्री है, वो सभी कंट्री ने हुआवे का जो टेलीकॉम इक्विपमेंट वो लेने से मना कर दिया। तो मतलब देखिए, हुआवे को यूएसए में बिजनेस नहीं करने देगा, हुआवे का जो टेलीकॉम बिजनेस उसे बंद कर दिया और हुआवे में कोई भी इन्वेस्ट नहीं कर पाएगा। लेकिन फिर भी हुआवे एक बहुत बड़ा कंपनी है, हुआवे के पास अपना खुद का प्रोसेसर है जो कि किरिन प्रोसेसर, वो अपने प्रोसेसर के दम पे दुनिया के बाकी देश में बिजनेस कर लेगा। मतलब वही घुमा फिरा के कहे तो चाइना का फायदा। तो इसलिए इसकी नेक्स्ट स्टेप ने यूएसए ने एक और काम किया, हुआवे जो अपना प्रोसेसर बनाता है जिसका नाम है किरिन सीरीज का प्रोसेसर, वो प्रोसेसर दरअसल बनाता है टीएसएमसी नाम के कंपनी ने। यूएसए गवर्नमेंट ने क्या किया, टीएसएमसी कंपनी के ऊपर प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश किया कि टीएसएमसी कंपनी हुआवे के लिए प्रोसेसर नहीं बनाएगा। और एक चीज आप देख सकते हैं, हुआवे का आखिरी प्रोसेसर था किरिन 9000 और 9000E, मतलब इसके बाद कोई भी हुआवे के किरिन सीरीज के अंदर प्रोसेसर लॉन्च नहीं होगा, क्योंकि हुआवे जिस कंपनी के पास से अपना प्रोसेसर बनवाता था यूएसए गवर्नमेंट ने उसे ब्लॉक कर दिया। तो मतलब हुआवे के पास दो रास्ता है, आइदर हुआवे इस्तेमाल करेगा क्वालकॉम का प्रोसेसर या फिर हुआवे इस्तेमाल करेगा मीडियाटेक कंपनी का प्रोसेसर। मीडियाटेक कंपनी के कुछ प्रोसेसर के साथ हुआवे ने स्मार्टफोन सक्सेसफुली लॉन्च किया है चाइना पे, और कोशिश कर रहे हैं कि अगले एक या डेढ़ महीने के अंदर हुआवे का जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन उसमें यूज करेगा क्वालकॉम का प्रोसेसर। और ये वीडियो बनाने से एग्जैक्टली एक दिन पहले मेरे पास ऐसा न्यूज आया, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, अभी यूएसए गवर्नमेंट क्वालकॉम कंपनी के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर रहा है, जिसे कि क्वालकॉम कंपनी अपना कोई भी प्रोसेसर हुआवे को नहीं बेचेगा। तो मतलब देख सकते हैं हुआवे किसी भी हालत में बिजनेस ना कर पाए और चाइना का नुकसान हो जाए, यही काम दरअसल यूएसए कर रहा है। और इसका जो फाइनल वो है जो ऑपरेटिंग सिस्टम, दुनिया के लगभग 97% स्मार्टफोन में एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल होता है। अगर स्मार्टफोन में से जो ऑपरेटिंग सिस्टम उसे कैंसिल कर दिया जाए तो वो स्मार्टफोन कोई भी इंसान नहीं लेगा, चाहे वो स्मार्टफोन कितना भी बढ़िया हो। और यही रीजन की वजह से यूएसए गवर्नमेंट गूगल के ऊपर भी प्रेशर दे रहा है, जिसे कि गूगल अपना जो एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम वो हुआवे को नहीं बेचेगा। मतलब हुआवे अपना प्रोसेसर नहीं बना सकता, हुआवे गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं इस्तेमाल कर सकता, हुआवे क्वालकॉम का प्रोसेसर इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो मतलब बस चाइना में डेवलप किया हुआ कोई भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर सकता है। इसे हम कहते हैं एक तरह का इनडायरेक्ट बैन। क्योंकि देखिए हुआवे अगर चाहे तो बिजनेस कर सकता है, क्योंकि हुआवे के ऊपर कोई डायरेक्ट बैन नहीं है, बस इनडायरेक्ट बैन है। लेकिन अगर हुआवे चाहेगा बिजनेस करने के लिए तो उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, ना बाहर का प्रोसेसर इस्तेमाल कर सकता है, ना खुद का प्रोसेसर इस्तेमाल कर सकता है, ना गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल कर सकता है। यही रीजन के वजह से हुआवे ने दरअसल अपना जो ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम है होंगमेंग ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर हार्मोनी ऑपरेटिंग सिस्टम उसे डेवलप किया है, और उसके साथ मेरे ख्याल से हुआवे P50 नाम का स्मार्टफोन सबसे पहले लॉन्च कर देगा। ये तो हो गया हुआवे का कहानी। अभी मैं बताने जा रहा हूँ शाओमी का कहानी।
मैंने इतने देर तक मतलब पिछले पाँच छः मिनट से आपको हुआवे के बारे में जो भी चीज़ कहा, बस हुआवे की जगह पे आप Xiaomi को बैठा लीजिए। क्योंकि देखिए Xiaomi को टारगेट किया जा रहा है क्योंकि रिसेंटली Xiaomi ने बहुत ही जल्द वर्ल्ड के जो टॉप टेन लिस्ट में उसमें अपना जगह बना लिया है और बहुत ही तेजी से टॉप फाइव की तरफ जा रहा है। और यूएसए के बहुत सारे लोगों ने रिसेंटली Xiaomi का स्मार्टफोन पसंद करना शुरू कर दिया है, रिव्यूअर भी Xiaomi का स्मार्टफोन पसंद कर रहा है और दुनिया के बहुत सारे देश में Xiaomi बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुका है। तो इसलिए चाइना से बदला लेने के लिए यूएसए एग्जैक्टली सेम काम कर रहा है। तो Xiaomi को इनडायरेक्ट बैन करने का जो पहला प्रोसेस जो कि है ब्लैक लिस्ट, मतलब ये बस अभी ब्लैक लिस्ट हुआ है। अब मैं कहता हूँ कि इसके बाद यूएसए दरअसल क्या काम करेगा। दूसरा काम करेगा कि यूएसए गवर्नमेंट ऐसा कुछ न्यूज मार्केट में फैलाएगा कि Xiaomi अलग-अलग सॉफ्टवेयर की मदद से आपके फोन को हैक करने की कोशिश करता है। यही रीजन की वजह से यूएसए का कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल, कोई भी आर्मी के लोग Xiaomi का स्मार्टफोन इस्तेमाल नहीं करेगा। ये होगा दूसरा प्रोसेस। तीसरा प्रोसेस होगा Xiaomi का कोई भी स्मार्टफोन जब बाहर से यूएसए में इंपोर्ट होगा उसका प्राइस बहुत ही ज्यादा होगा। इसके बाद यूएसए क्या करेगा, जो प्रोसेसर मतलब प्रोसेसर में जो क्वालकॉम का प्रोसेसर इस्तेमाल होता है उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करेगा, जिससे कि क्वालकॉम अपना प्रोसेसर Xiaomi को नहीं बेचेगा। ये होगा फोर्थ स्टेप। और फाइनल स्टेप होगा यूएसए गवर्नमेंट गूगल के ऊपर प्रेशर क्रिएट करेगा, जिससे कि गूगल अपना एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम Xiaomi को नहीं बेचेगा। ये होगा दरअसल Xiaomi के ऊपर इनडायरेक्ट बैन लगने का आखिरी स्टेप। तो यही चीज मैं कहना चाहता हूँ। देखिए मैं खुद Xiaomi के बहुत सारे स्मार्टफोन इस्तेमाल कर चुका हूँ, मैं अभी भी Xiaomi का स्मार्टफोन इस्तेमाल करता हूँ। ये आप देख सकते हैं जो स्मार्टफोन है दरअसल है पोको। पोको मतलब Xiaomi का एक सब ब्रांड। तो आप सोचिए आज से अगर लगभग दो या फिर ढाई साल बाद अगर सच में Xiaomi के साथ ये चीज होता है, मतलब एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम अगर Xiaomi में अवेलेबल नहीं होता है, तो मेरे ख्याल से कोई भी Xiaomi brand का, Mi brand का या फिर पोको ब्रांड का स्मार्टफोन नहीं खरीदेगा। तो इस video के मदद से दरअसल यही मैं आपको कहना चाहता हूँ कि ये जो यूएसए गवर्नमेंट ने Xiaomi को ब्लैकलिस्ट किया है, ये दरअसल Xiaomi को इनडायरेक्टली बैन करने का पहला स्टेप है। और मैंने video में जो जो भी प्रोसेस बताया, इसके बाद देखना कि अगले चार या पांच महीने पे ऐसे बहुत सारे न्यूज आएगा कि यूएसए गवर्नमेंट Xiaomi के ये डिवाइस वो डिवाइस को बैन करेगा। मतलब ऐसी अलग अलग प्रोसेस से यूएसए कोशिश करेगा कि Xiaomi बाहर के देश में बिजनेस ना कर पाए। और एक चीज देखिए, अभी चाइना एक ऐसा देश है जिसके साथ बाकी सभी देश का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, और यूएसए एक ऐसा देश है बाकी सभी देश के साथ दोस्ती है, और स्पेशली इंडिया के साथ तो और भी ज्यादा दोस्ती है, क्योंकि इंडिया दरअसल बहुत पैसे खर्चा करता है डिफेंस के लिए और अलग-अलग हथियार खरीदता है यूएसए से। मतलब यूएसए और इंडिया के बीच में अच्छा दोस्ती है। तो अगर यूएसए गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करता है कि इधर Xiaomi को बैन कर दिया जाए, तो ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट बैन कर ही देगा। तो इधर ही मैं आपसे कहना चाहूंगा कि Xiaomi के फोन बढ़िया है, बहुत अच्छा है, लेकिन आप थोड़ा सा सोच समझ के लीजिए, क्योंकि ऐसा न्यूज आया है कि Xiaomi को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है, तो अगले दो या ढाई साल बाद ऐसा सिचुएशन हो सकता है कि Xiaomi को टोटली इनडायरेक्ट बैन कर दिया जाएगा। मतलब उसमें आपको Qualcomm का प्रोसेसर नहीं मिलेगा, एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम भी देखने को नहीं मिलेगा। तो यही चीज इस video के माध्यम से मैं आपको कहना चाहता था। तो आज का video इतना उम्मीद है मैंने इस video में आपको जो कहने की कोशिश की आपको समझ में आ गया होगा। वैसे आपको इसके बारे में क्या कहना है कि Xiaomi को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है, इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। मैं देखना चाहता हूँ कि आपको इसके बारे में क्या लगता है। तो मिलता है अगली video पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.